हमीरपुर जिला में बारिश के कहर के कारण शतिक रस्त हुए कुनाह खट पर बने पुल का एक हिसा तोड़ जाने से शिमला चंडिकर राजमारक बादित हो गया था लेकिन बिवाग में केबल साथ तिनों के अंदर ही पुल की मुरमत करके चोटी गाड़ियों के लिए आस पुल को खोल दिया है जबकि मंगलवार को बड़ी गाड़ियों के लिए पुल खोल दिया जाएगा चोटी गाडियों की आवजा ही सुरू होने पर लोगों ने राहत की सांस ली S.D.O. भार्दौस ने कहा कि पुल पर से मंगलवार को बड़ी बाहन भी कुजर सकेंगे धरमशाला से शिमला और हमिरपूर से चंडीगर नैशनल हाइवे मोर्सो के पास कुना खड पुल 13 अगस्त को क्षिति ग्रस्त हो गया था जिससे नैशनल हाइवे छे दिन बाद दरूस्त करके छोटे बाहनों के लिए खोल दिया गया है यह जानकारी नैशनल हाइवे के सहायक अवियंता केके भारद वास ने दिए उन्होंने बताए कि बड़े बाहनों के लिए नैशनल हाइवे को मंगलवार को खोल दिया जाएगा पुल के शतिग्रस्त होने से लोगों को संपर्क मारक त्वारा 10-15 किलोमीटर दूर घूंग कर हमीरपूर पहुंचना पड़ता था लिंक रोड होने के कारण जगा जगा यातेयाद जाम भी लग रहे थे जिस कारण लोगों को काफी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा था विभाग द्वारा पुल को दुरुस्त करने के कारण अब लोगों ने राहत की सांस ली है